एक टाइम पर जो एक्ट्रेसेस एक दूसरे की शक्ल नहीं देखना चाहती थी, जिसने एक दूसरे पर गंभीर आरोप लगाए थे, वो एक्ट्रेसेस आज स्टेज शेयर करती नजर आई और जिसके कारण शक्ल नहीं देखना चाहती थी, उसकी गैर मौजूदगी में भी ये स्टेज को रॉक कर रही है। ये एक्ट्रेसेस और कोई नहीं बल्कि अक्षय कुमार की एक्स रह चुकी है रवीना टंडन और शिल्पा शेट्टी की मैं बात कर रही हूँ। हम सब जानते हैं कि 90s में एक टाइम था जब रवीना और अक्षय की ऑलमोस्ट शादी होने जा रही थी, सगाई तो हो चुकी थी और रवीना ने अपने सारे प्रोजेक्ट्स को वाइंड अप भी कर दिया था क्योंकि वो अक्षय के साथ घर बसाना चाहती थी। लेकिन तभी अक्षय की लाइफ में शिल्पा शेट्टी आ गई और रवीना टंडन को ये बात तब पता चली जब मुंबई के एक होटल में पूल में अक्षय कुमार शिल्पा शेट्टी के साथ क्वालिटी टाइम स्पेंड कर रहे थे और इसके बाद ही रवीना और अक्षय का रिश्ता टूट गया और कहीं ना कहीं इसका इल्ज़ाम शिल्पा शेट्टी पर भी लगा था। अब रवीना टंडन और शिल्पा शेट्टी सालों बाद एक साथ नजर आई है। सुपर डांसर के शो पर जहां पर शिल्पा शेट्टी जज है, इसी शो में रवीना टंडन गेस्ट के रूप में नजर आई हैं। इतना ही नहीं, दोनों एक्ट्रेसेस ने ना सिर्फ बात की बल्कि स्टेज पर आग लगा दी अपने dance परफॉर्मेंसेस से, जहां रवीना टंडन अपने लड़की शहर की लड़की वाले song पर dance करते नजर आई, वहीं शिल्पा शेट्टी और रवीना ने मिलकर चुरा के दिल मेरा गोरिया चली इस song पर परफॉर्म किया। जाहिर सी बात है इस गाने में शिल्पा के साथ अक्षय नजर आए थे और क्योंकि अक्षय नहीं थे तो स्टेज पर अक्षय वाले एक्शंस रवीना टंडन ने किए। दोनों ने ज़बरदस्त dance किया और एंड में शिल्पा शेट्टी ने अक्षय पर तंज कसते हुए कहा कि रवीना और शिल्पा जो है वो अक्षय और सुनील के बिना भी स्टेज को रॉक कर सकते हैं। इंडस्ट्री में इस तरह की कहानियां हमें अक्सर देखने को मिलती है कि एक टाइम पर दो लोग एक दूसरे की शक्ल तक नहीं देखना चाहते हैं, लेकिन कहीं ना कहीं अपने आप को जिंदा रखने के लिए इंडस्ट्री में अपने लिए प्लेटफॉर्म खोजते रहने के लिए इन एक्टर्स को साथ आना पड़ता है और तब ये ऐसे साथ में आ जाते हैं जैसे लगता है कि कभी कुछ हुआ ही नहीं था।